नमस्कार आदाब, मेरा नाम है सरवत, आप देख रहे हैं sehat, lallantop का हेल्थ शो, जहां बात होती है हमारी और आपकी हेल्थ की। पहला सेगमेंट है हालचाल। आज बात करेंगे cellulite के बारे में। आपके पेट, जांघों और हिप्स पर पड़ने वाले गड्ढे हैं ये। दूसरा सेगमेंट है तन की बात। क्या वाकई छींकते वक्त आपकी धड़कनें रुक जाती हैं? और तीसरा सेगमेंट है खुराक। अपनी डाइट में तिल ज़रूर लें। Cellulite, हो सकता है आप ये शब्द पहली बार सुन रहे हो, पर ये क्या है आप इससे वाकिफ़ हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि पेट पर, हिप्स पर या फिर जांघों पर गड्ढे जैसे बन जाते हैं। ये बहुत ही आम है। यही है cellulite. औरतों में ये दिक्कत आदमियों के मुकाबले ज़्यादा होती है। अब हेल्थ लाइन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 85% औरतें जो कि 21 साल से ज़्यादा हैं, उनमें cellulite की दिक्कत होती है। इस मुद्दे की तरफ हमारा ध्यान खींचा निकिता ने। कोटा की रहने वाली हैं, उम्र 25 साल है। उन्होंने कुछ महीने पहले नोटिस किया कि उनकी जांघों पर dimples जैसे बनते जा रहे हैं, स्किन लटक सी रही है। क्योंकि कोई हेल्थ प्रॉब्लम उनको हो नहीं रही थी इसकी वजह से, इसलिए उन्होंने जो है इस पर ज़्यादा ध्यान भी नहीं दिया। पर फिर उन्होंने कहीं cellulite के बारे में पढ़ा, तब उन्हें एहसास हुआ कि उनके साथ जो हो रहा है वो असल में है क्या। अब निकिता चाहती हैं कि हम cellulite के बारे में डॉक्टर से बात करें, इसका क्या इलाज है ये पता करें। तो ये सब जानेंगे, पर पहले ये समझ लेते हैं कि cellulite आखिर होता क्या है और क्यों हो जाता है।
Cellulite महिलाओं में होने वाली एक कॉमन स्किन की कंडीशन है जिसमें हमारी स्किन बम्पी लगती है, जैसे एक उबड़ खाबड़ लगती है, थोड़ी ऊपर थोड़ी नीचे, और ये कॉस्मेटिकली लेडीज़ को बहुत बॉदर करती है। Cellulite वुमेन में ज़्यादा होती है लेकिन ये मेन में भी हो सकती है। अक्सर जो एरियाज हमारी बॉडी में अफेक्टेड होते हैं वो होते हैं थाइज, लेग्स, बटक्स और कभी कभी stomach और ब्रेस्ट एरिया में भी ये हो सकती है। Cellulite का मोटापे से कनेक्शन नहीं है because cellulite पतले लोगों को और मोटे लोगों दोनों को हो सकती है। Cellulite में ये स्किन उबड़ खाबड़ इससे लगती है because अंदर की जो टिश्यूज़ हैं, जो फैट सेल्स हैं, वो हमारी स्किन के नीचे की कनेक्टिव टिश्यू को पुश करते हैं और वो छोटे छोटे इसलिए बम्प स्किन पे बना देते हैं। Cellulite का एग्जैक्ट कारण कहना मुश्किल है because इसमें बहुत सारे कारण पाए गए हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये विमेन में ज़्यादा होता है इसलिए इसमें ईस्ट्रोजन और हार्मोन्स का बहुत बड़ा रोल है। हार्मोन्स में oestrogen, insulin, growth hormone, thyroid, prolactin, ये सब इसे कॉज करने में हेल्प करते हैं। इसके अलावा क्योंकि Cellulite मोटे पतले सब लोगों में पाया जाता है, इसलिए इसका मोटापे से डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। लेकिन अगर आपका लाइफस्टाइल बहुत सेडेंटरी है, मीन्स आप बहुत घंटे तक बैठे रहते हैं, हिलते नहीं हैं, तो क्योंकि ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाता है उस एरिया में, इसलिए cellulite ज़्यादा होता है। इसके अलावा कुछ और कारण हैं जैसे स्मोकिंग। स्मोकिंग से भी ये माना जाता है कि आपकी स्किन की जो ब्लड सप्लाई है वो कम हो जाती है, because आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो थिन हो जाती हैं और ब्लड सप्लाई रुक जाता है। ब्लड सप्लाई रुकने की वजह से ऑक्सीजन लेवल्स भी लो हो जाते हैं, इसलिए स्मोकर्स में cellulite ज़्यादा पाया जाता है। cellulite किसी भी एज ग्रुप में अफेक्ट हो सकता है, लेकिन इसे यंगर वुमेन में ज़्यादा देखा गया है। एस्टिमेट ये है कि 21 से 22 साल तक 80% वुमेन को cellulite होता है। कभी कभी आपको cellulite पता नहीं चलता है, तो अगर आप अपनी बटक्स की या थाइस की स्किन को ऐसे गैदर करेंगे तो आप देखेंगे कि वहाँ पे छोटे छोटे बम्प्स आ जाते हैं। ऐसा लगता है जैसे स्किन को नीचे तार से खींचा जा रहा है और उसको cellulite बोलते हैं।
वजह आपने जान ली, अब पता करते हैं कि इससे कैसे बचें और अगर आपको पहले से cellulite की परेशानी है तो फिर इसका इलाज क्या है।
cellulite से बचने के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है कि हम हमारा वज़न कंट्रोल करें। इसके लिए एक्सरसाइज सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। डेली एक्सरसाइज करने से हमारे फैट सेल्स कंट्रोल रहते हैं और मसल्स टोन होते हैं, जिससे स्किन स्मूथ रहती है और cellulite से हम बच सकते हैं। दूसरा है डाइट। हाईली प्रोसेस्ड, अगर शुगरी फूड्स लेते हो, प्रोसेस्ड फूड लेते हो, हाई कार्बोहाइड्रेट वाले फूड्स लेते हो, तो इससे हमारा वज़न बढ़ता है, फैट सेल्स बढ़ जाते हैं और स्किन में डिम्पलिंग आती है। तो आपको एक हेल्दी और बैलेंस्ड डाइट करना ज़रूरी है। बहुत ज़्यादा वज़न बढ़ने से और बहुत ज़्यादा वज़न गिरने से भी, बहुत स्ट्रिक्ट डाइट पे जाने से भी cellulite आ सकता है। अगर आपका काम ज़्यादा देर बैठने का है कि आप पूरे दिन एक ही जगह पे डेस्क वर्क करते हो, एक ही जगह पे बैठे रहते हो, इससे हमारा ब्लड सर्कुलेशन इफेक्ट होता है और cellulite होने के चांस बढ़ जाते हैं। ऐसे में आपको हर 1 या 2 घंटे में ब्रेक लेना चाहिए, 10 मिनट का वॉक करना चाहिए, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन दोबारा से इम्प्रूव हो और cellulite होने के चांसेस कम हो जाए। काफ़ी टाइट कपड़े पहनने पर या टाइट अंडरगारमेंट्स पहनने पर भी ब्लड सर्कुलेशन अफेक्ट होता है, जिससे cellulite बढ़ सकता है। तो बहुत ज़्यादा टाइट कपड़े अवॉइड करें। अगर cellulite माइल्ड हो या जस्ट शुरू हो रहा हो तो कुछ क्रीम्स हैं जैसे कि रेटिनॉइड्स, जो कोलेजन रिमॉडलिंग में मदद करते हैं, इन्हें लगाने से cellulite इंप्रूव हो सकता है। इसके अलावा cellulite के लिए जो ट्रीटमेंट्स होते हैं वो आपको किसी भी एडवांस्ड एस्थेटिक क्लिनिक पे अवेलेबल मिलेंगे।
जिसमें लाइट्स, लेजर्स, अकूस्टिक वेव्स या इंजेक्शंस के ट्रीटमेंट्स होते हैं। लाइट्स और लेजर्स हमारी स्किन के अंदर जाकर हीट प्रोड्यूस करते हैं, जिससे नया कोलेजन बनता है और स्किन स्मूथ आउट होती है। रेडियो फ्रीक्वेंसी ट्रीटमेंट जैसे कि वीनस लेगेसी या एक्सिलिस, ये कुछ मशीन्स हैं जो हमारी स्किन में हीट प्रोड्यूस करते हैं, पुराने फाइब्रस बैंड्स को ब्रेक करते हैं, जिससे कि डिम्पलिंग आई है स्किन में। ये ब्रेक होने के बाद जब नया कोलेजन बनता है तब स्किन स्मूथ हो जाती है। और भी कुछ ट्रीटमेंट्स हैं जैसे कि acoustic wave therapy. Acoustic wave therapy में प्रेशर वेव्स स्किन के अंदर जाते हैं, पुराने फाइब्रस बैंड्स को ब्रेक करते हैं और स्किन को स्मूथ आउट करते हैं। इसके अलावा फिलर इंजेक्शंस जैसे कि हाइलुरोनिक एसिड, जो जेल जैसा मटेरियल होता है, इन dimples के अंदर जाके सेटल होता है और स्किन को स्मूथ आउट करता है, जिससे आपका cellulite काफ़ी हद तक इम्प्रूव होता है। इन सारी टेक्निक्स में 3 से 6 महीने का टाइम कम से कम लगता है इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, और ये एक ग्रेजुअल और स्लो प्रोसेस होता है। सर्जरी भी एक ऑप्शन है cellulite के ट्रीटमेंट के लिए। इसमें एक सबसिजन करके ट्रीटमेंट होता है, जिसमें नीडल जो है वो स्किन के अंदर जाके फाइब्रस बैंड्स को ब्रेक करती है। सबसिजन यही टेक्निक एडवांस्ड मशीन से भी होता है, जिसे हम सेल्फीना कहते हैं। सेल्फीना में एक मशीन इंट्रोड्यूस होती है जिससे कि फाइब्रस बैंड्स ब्रेक होते हैं। सर्जरी वाले प्रोसीजर्स में थोड़ी सूजन, रेडनेस, ब्रूजिंग हो सकती है, जबकि नॉन सर्जिकल प्रोसीजर्स में ये सब नहीं होता है। काफ़ी कंफर्टेबल प्रोसीजर होता है, लेकिन समय लंबा लगता है ट्रीटमेंट के लिए।
डॉक्टर ने जो टिप्स बताई हैं उन्हें ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर फ़र्क देखने को मिलेगा। अब बढ़ते हैं सेहत के अगले सेगमेंट की तरफ। आपने ये बात कई बार सुनी होगी कि छींकते वक्त एक सेकंड के लिए दिल की धड़कन रुक जाती है, इसलिए जब कोई छींकता है तो हम उसे कहते हैं ब्लेस you. पर क्या ये वाकई सच है? जवाब है नहीं। धड़कन एक सेकंड के लिए भी नहीं रुकती है। होता क्या है कि आपके सीने के आंतरिक प्रेशर में बदलाव आता है, वो कुछ समय के लिए बढ़ जाता है। नतीजा, दिल की तरफ जाने वाला खून का जो बहाव है वो कम हो जाता है। अब इसका एक कारण ये है कि जब आप छींकने वाले होते हैं उससे पहले आप सांस अंदर खींचते हैं, ये चेस्ट में एक्स्ट्रा प्रेशर बना देता है, इससे ब्लड प्रेशर कम हो जाता है और हार्ट बीट पर मिनट बढ़ जाती है। अब दिल को करनी पड़ती है इसकी भरपाई। वो कैसे होती है? इस दबाव और ब्लड फ्लो में आई गिरावट को एडजस्ट करने के लिए दिल अपनी नॉर्मल धड़कन में बदलाव लाता है थोड़ी देर के लिए, पर इस दौरान दिल की जो इलेक्ट्रिक एक्टिविटी है वो रुकती नहीं है, यानी जो काम करने का तरीका है वो रुकता नहीं है, यानी आपकी धड़कन रुकती नहीं है। कुल मिलाकर दिल की धड़कन रुकने वाली बात महज एक मिथक है, समझे? अब बारी है सेहत के अगले सेगमेंट की, खुराक एक झकास सी हेल्थ टिप।
ठंड का मौसम, अब ये समय है अपनी सेहत पर खास ध्यान देने का। जो चीज़ें आप नहीं खाते थे उन्हें भी अपनी डाइट में शामिल करने का, जैसे तिल। इसे आप sesame seeds भी कहते हैं। ये ठंड में आपके शरीर को ना सिर्फ गर्मी देंगे बल्कि आपको मिलेगी एनर्जी, मजबूत हड्डियां और अच्छा हाजमा। आप इसके लड्डू खा सकते हैं। तिल के लड्डू के बारे में तो आपने सुना ही होगा। मिठाई खानी आपको अगर पसंद है तो आप तिल उसके ऊपर छिड़क के खा सकते हैं, नहीं तो आप इसे कच्चा भी खा सकते हैं। तो आज सेहत में इतना ही। अच्छा, अगर आप एक डॉक्टर हैं और हमसे कुछ शेयर करना चाहते हैं तो जो ईमेल आईडी इस वक्त आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही है उस पर हमें एक मेल भेज दीजिए। कैमरे के पीछे हमारे साथ है राशिद। ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। शुक्रिया।